हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज आपके सामने है flora and fauna of J&K का पार्ट नंबर टू। ये आपकी इस वीडियो के बाद ज्योग्राफी ऑफ J&K कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक को पकड़ेंगे। तो आज हम करने जा रहे हैं fauna of J&K। Last video में हमने बात की थी फ्लोरा ऑफ J&K। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आप ऊपर आई बटन को क्लिक कर लें, उधर से आपको पहले बेसिक नॉलेज मिल जाएगी फ्लोरा क्या था, फोना क्या था, उनमें डिफरेंस क्या होता है, उनके बीच में इंटरेक्शंस कैसी रहती है। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं फोना ऑफ J&K। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो एक बार हम लास्ट वीडियो का क्विक रिकैप ले लेते हैं ताकि जितना भी हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था वो रिफ्रेश हो जाए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्लोरा क्या था। Flora refers to all plant kingdom, ठीक है, जितने भी प्लांट किंगडम है उन्हें हम क्या बोलते हैं, फ्लोरा। तो फ्लोरा के बाद हमने पढ़ा फोना क्या है, fauna are animal kingdom. Fauna क्या है, animal kingdom. Flora plant kingdom और एनिमल किंगडम फोना। ये ऐसा MCQ भी आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है, which of the following represents the fauna, तो आपको उधर चुन लेना है कि एनिमल किंगडम। फिर हमने बताया था एनिमल किंगडम को उन्होंने क्लासीफाई किया है, वैसे तो बड़े मेथड से क्लासीफाई किया जाता है जो मेन माना जाता है, और आसान करने के लिए इधर मैंने आपको बताया था that is birds are categorised under under the name avifauna, fishes को पैसिफोना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को माइक्रोफोना, और all unknown and undiscovered animals are named as cryptofauna. फिर हमने बात की थी उनके बीच में डिफरेंस, डिफरेंस तो आपको पता है, flora are plant and fauna are animal kingdom. और मेन चीज जो आपको पता होना चाहिए कि फ्लोरा जो है अपना खाना खुद बनाते हैं और जो फोना है वो डिपेंड है फ्लोरा पर फॉर their food. फिर हमने उनके बीच में इंपॉर्टेंस पढ़ी थी, उनके बीच में वो इंपॉर्टेंट क्यों है, इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे पे, इंटरडिपेंडेंट क्यों है, because flora need carbon dioxide and fauna need oxygen, और ये दोनों एक दूसरे को, जैसे अगर फोना को ऑक्सीजन चाहिए तो वो फ्लोरा प्रोवाइड करता है, और जो फ्लोरा को कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए वो फोना प्रोवाइड करता है। फिर हमने पढ़े थे फैक्टर्स इफेक्टिंग नेचुरल वेजिटेशन, जो आपके फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं नेचुरल वेजिटेशन को। रिलीफ में आपके आते हैं लैंड एंड सॉइल, और क्लाइमेट में टेम्परेचर, सनलाइट और प्रेसिपिटेशन। इसको डिटेल के लिए आप ऊपर आई बटन को क्लिक कर ले। फिर हमने पढ़ा था फ्लोरा में नेचुरल वेजिटेशन, और फोना में हम पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ। फ्लोरा में हमने क्या पढ़ा, नेचुरल वेजिटेशन, फोना में हम पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ। तो वाइल्ड लाइफ क्या है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ क्या है? वाइल्ड लाइफ वो है, देखो एक होता है वाइल्ड, एक होता है डोमेस्टिक। डोमेस्टिक हो गया पालतू, ठीक है, और वाइल्ड हो गया अनडोमेस्टिक, जिसे आप नहीं पाल सकते। For example tiger, lion, elephant, ठीक है, ये सब हो गए वाइल्ड एनिमल्स, तो इनकी लाइफ के बारे में हमने पढ़ना है fauna of J&K में। इसमें हम डिस्कस करेंगे जो इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ क्रिएचर्स हैं हमारे J&K में, जो हमारे J&K जिन क्रिएचर्स के लिए मशहूर है उनके बारे में डिटेल्ड स्टडी करेंगे इस वीडियो में। तो वाइल्ड लाइफ के बारे में मैंने आपको बेसिक से नॉलेज दे दी, इसके बारे में हम डीप में पढ़ेंगे जब हम इकोसिस्टम आपका आएगा, बायोडिवर्सिटी आएगा, उसमें आपको डीप में पढ़ाया जाएगा। तो अब आप सभी के लिए एक होमवर्क है, ठीक है, स्टार्टिंग में होमवर्क दे रहा हूं। अब आपने इसे कमेंट सेक्शन में लिखना है जो आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है कब पास हुआ था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आपका कब पास हुआ था, उसके ईयर आपने कमेंट सेक्शन में लिखना है। ये आपको क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, ये मैं बता भी सकता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप ये खुद सर्च कीजिए। इससे क्या होता है, जब आप खुद सर्च करोगे तो आपको अपने आप वो चीज लर्न हो जाएगी, ठीक है। अब आप में से बड़े से ऐसे स्टूडेंट होंगे आलस के कारण नीचे कमेंट सेक्शन में ही आंसर देख रहे होंगे, ठीक है, वो सर्च नहीं करेंगे, लेकिन वो आप ही के लिए प्रॉब्लम है, आप खुद सर्च कीजिए, आपको अपने आप डेट याद हो जाएगी। फिर अब अब बात हम करते हैं फ्लोरा में हमने क्या पढ़ा था, नेचुरल वेजिटेशन। नेचुरल वेजिटेशन के बारे में बता दिए थे टाइप, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट, एल्पाइन और जीरोफाइटिक जो J&K में पाया जाता है। फिर हमने कुछ इंपॉर्टेंट फ्लोरल क्रिएचर्स पढ़े थे J&K के, that is chinar, the most famous. Chinar का दूसरा नाम क्या, किस लोकली उसे किस नाम से जाना जाता है, बोनी। फिर किंग ऑफ ट्रीज भी है कश्मीर में ये, ठीक है। पाइन ट्री के बारे में हमने पढ़ा था, सिल्वर फिर, फिर देवदार ट्री के बारे में पढ़ा था। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं वाइल्ड लाइफ, ठीक है। वाइल्ड लाइफ का मैंने आपको मीनिंग बता दिया। अब कुछ पढ़ते हैं स्पीशीज। एक आपको पता होना चाहिए एक्सटिंक्ट स्पीशीज। एक्सटिंक्ट स्पीशीज क्या होता है, ठीक है। एक्सटिंक्ट का मतलब होता है extinction of a particular animal और plant species occur when there are no more individual of that species alive anywhere in the world. मतलब कि एक्सटिंक्ट स्पीशीज वो स्पीशीज होते हैं जो इस संसार में, जिनकी प्रजाति इस संसार में पूर्ण रूप से खत्म हो गई है, जो पूरी की पूरी खत्म हो गई है, उनका कोई भी एक क्रिएचर भी, एक क्रिएचर कहते हैं ना, वो भी नहीं बचा इन स-, इस संसार में, तो उस स्पीशीज को हम क्या बोलेंगे, एक्सटिंक्ट स्पीशीज। तो इसमें से एग्जांपल आ जाती है डोडो। डोडो एक ऐसा एनिमल है, एनिमल नहीं है, बर्ड है, जो इस संसार में उसकी पूरी की पूरी प्रजाति खत्म हो चुकी है। तो आपको उधर ना एक्सटिंक्ट स्पीशीज के बारे में MCQ आ सकता है, आपको उधर पूछा जा सकता है वो कौन से स्पीशीज होते हैं जो इस संसार में खत्म हो चुके हैं, which has no species alive. तो उधर आपने चुन लेना है एक्सटिंक्ट स्पीशीज। बाद में बात आती है एंडेंजर्ड स्पीशीज। तो एंडेंजर्ड स्पीशीज कौन से होते हैं? Endangered species is an animal और plant that is considered at risk of extinction, जिन्हें एक्सटिंक्ट होने का रिस्क है, खत्म नहीं हुए, वो कुछ बचे हैं हजार के करीब, कुछ पंद्रह सौ के करीब, बस पूरे वर्ल्ड में सिर्फ और सिर्फ उनका नंबर रह गया अराउंड थाउजेंड, फिफ्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड। तो उन स्पीशीज को हम रिगार्ड करते हैं, उन्हें हम कंसिडर करते हैं एज अ एंडेंजर्ड स्पीशीज, वो भी एक्सटिंक्ट होने की कगार पर पहुंच चुके हैं। जैसे कि इधर एग्जांपल मैंने लिखा है जायंट पांडा, टाइगर, टाइगर के लिए कितना आया था सेव टाइगर, सेव टाइगर, तो वो क्या थे, अबाउट फोर्टीन हंड्रेड टाइगर रह गए थे कुछ अगर तीन चार साल पहले की बात की जाए तो उस टाइम पे ये प्रोजेक्ट बड़ा चला था कि सेव टाइगर वाला। आगे बात आती है, आपको पता होना चाहिए एंडेमिक स्पीशीज। एंडेमिक स्पीशीज कौन से होते हैं? एक्सटिंक्ट बहुतों को पता होगा, एंडेंजर्ड भी बहुतों को पता होगा। अब एंडेमिक स्पीशीज ये बड़े से स्टूडेंट्स को पता नहीं होगा, इसलिए मैं ये भी लेके आया हूं। एंडेमिक स्पीशीज कौन से होते हैं आप पढ़ लेते हो, लेकिन आप उसके ऊपर रिसर्च नहीं करते हो। रिसर्च करो, आपको अपने आप पता चल जाएगा। तो एंडेमिक स्पीशीज क्या होते हैं? Endemic species are plant and animal species that are found in a particular geographical region, जो अपने पर्टिकुलर जियोग्राफिकल रीजन में पाए जाते हैं, उन स्पीशीज को हम बोलते हैं endemic species. For example, some species are endemic to a continent, को, कोई उस स्पेसिफिक कॉन्टिनेंट में ही पाए जाते हैं, जैसे कोई एशिया में ही पाया जाएगा, कोई अफ्रीका में ही पाया जाएगा। तो हम बोल सकते हैं ये जो स्पेसिफिक, ये जो एनिमल है, ये जो क्रिएचर है, ये एंडेमिक है एशिया का, ये एंडेमिक है अफ्रीका का, while the others can be endemic to a island. और कुछ ऐसे होंगे जो सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलर आइलैंड से ही नाता रखते हैं, वो और कहीं नहीं उगेंगे। जैसे कि कोई ठंडे इलाके में ही उगेगा तो वो आप पा सकते हो अंटार्कटिका में, ठीक है। कुछ क्रिएचर्स ऐसे होंगे जो अंटार्कटिका में ही ग्रो करेंगे, कोई एनिमल भी हो सकता है, कोई प्लांट भी हो सकता है। तो उन स्पीशीज के लिए हम वर्ड यूज करते हैं एंडेमिक स्पीशीज। अगली हमारी जो टर्म आती है that is red data book. अगली टर्म हमारी क्या आती है? Red data book. तो रेड डाटा बुक क्या है? Red data book is a document that keeps record of all the endangered species of animals, plants, fungi in a country or a state.
रेड डाटा बुक वो बुक है या वो डॉक्यूमेंट है जो रिकॉर्ड कीप करती है सभी के सभी एंडेंजर्ड स्पीशीज। एंडेंजर्ड स्पीशीज कौन से हैं? जो खत्म होने की कगार पर पहुंच गए, जो खत्म होने वाले हैं जिनकी स्पीशीज, जो एक्सटिंक्ट होने की चांसेस हैं जिन्हें, तो रेड डाटा बुक उनका रिकॉर्ड रखती है। The International Union for Conservation of Nature, इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है IUCN, इसके बारे में अभी आगे मैं बताऊंगा क्लियर, ठीक है। The International Union for Conservation of Nature establish the red data book to safeguard the rare species. उन्होंने ये रेड डाटा बुक स्पेसिफाई की, उन्होंने ये एस्टेब्लिश की ताकि वो जो रेयर स्पीशीज है, जो खत्म होने वाले हैं, एंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, उन्हें वो बचा सके on earth, so as to prevent in their extinction, ताकि उनकी एक्सटिंक्शन को बचाया जा सके, वो एंडेंजर्ड में है, उनकी स्पीशीज को बचाया जा सके। अब मैंने आपको बताया IUCN है क्या। IUCN, IUCN की फुल, फुल फॉर्म है International Union for Conservation of Nature, ठीक है। आपको ये पता होना चाहिए, ये भी MCQ आ सकता है। हम सभी हर एक एनिमल का IUCN status पढ़ेंगे कि वो एंडेंजर्ड है कि एक्सटिंक्ट है कि लीस्ट कंसर्न है। आपको मैं बता दूं इनका मेन एम क्या है इस ऑर्गेनाइजेशन का। इस ऑर्गेनाइजेशन का मेन एम है influence, encourage and assist societies throughout the world. पूरे वर्ल्ड में उन्हें इन्फ्लुएंस करना है, उन्हें एनकरेज करना है और उन्हें राय देनी है, असिस्ट करनी है to conserve the integrity and diversity of nature, to ensure that any use of natural resources is equitable and ecological sustainable, ताकि इस संसार में इकोलॉजिकल बैलेंस बना रहे, कोई भी प्रजाति जो है वो खत्म ना हो। क्योंकि अब देखो आपको मैंने बताया ऐसे बड़े क्रिएचर्स हैं जो खत्म हो चुके हैं, जैसे डोडो बताया, ठीक है। तो अब इस इकोलॉजी को बचाए रखने के लिए ये एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई, उन्होंने रेड डाटा बुक बनाई। रेड डाटा बुक में हम एंडेंजर्ड स्पीशीज का रिकॉर्ड रखते हैं। IUCN is the world's oldest and largest global environment organisation, ठीक है। ये चाहे आपको एग्जाम में नहीं पूछा, लेकिन आगे जो मैं आपको बताने वाला हूं, जब हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट fauna of J&K, उधर आपको इसकी इंपॉर्टेंस अपने आप पता चल जाएगी। अब आपको जो इसमें मेन चीज पता होनी चाहिए, what are the 7 categories of IUCN red list. जो IUCN की रेड लिस्ट है उन्होंने 7 कैटेगरीज बनाई है। क्या क्या नाम है उन 7 कैटेगरीज के? दैट इज, फर्स्ट वन आ जाती है data deficient, second one least concern. Data deficient क्या होगी? जिसकी डाटा जो है डेफिशिएंसी है, कमी है, एक्यूरेट डाटा हमें इसका नहीं पता। सेकंड आपका आता है लीस्ट कंसर्न, मतलब इस पे ज्यादा जोर देने की जरूरत नहीं है कि कंसर्न करने की भी इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, तो उन एनिमल्स को हम डालते हैं लीस्ट कंसर्न में। नेक्स्ट आपका आता है नियर थ्रेटेंड, मतलब थ्रेटेंड के आसपास है, इतना अभी घबराने वाली बात नहीं है, लेकिन प्रॉपर स्टेप्स फॉलो कर लो क्योंकि ये एंडेंजर्ड के आसपास पहुंच चुकी है। वल्नरेबल, नियर थ्रेटेंड के बाद ये आ जाता है आपका वल्नरेबल, फिर उसके बाद आ जाता है एंडेंजर्ड, ठीक है, एंडेंजर्ड के बाद क्रिटिकली एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड के बाद एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड और लास्ट में एक्सटिंक्ट। ये आप देख रहे हो सीक्वेंस वाइज मैंने लिखे हैं। सबसे पहले आपका डाटा डेफिशिएंट रहता है, फिर लीस्ट कंसर्न रहता है और ये सो ऑन आपका रिड्यूस होते रहता है, ठीक है। जैसे इंडेंजर्ड होगा, इंडेंजर्ड के बाद वो एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड हो जाएगा। जब एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड हो गया तो प्रॉपर उसकी जब एक्सटिंक्शन होगी तो लास्ट स्टेप आपका रहता है एक्सटिंक्ट, ठीक है। ये इसके सेवन कैटेगरीज है आईयूसीएन के रेड लिस्ट के। अब हम पढ़ते हैं जो इस टॉपिक में हमने मेन पढ़ना है, that is important fauna of J&K। इस टॉपिक में वैसे नेशनल पार्क भी पढ़े जा सकते थे, कोई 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 आपको नेशनल पार्क भी पढ़ाएगा, लेकिन मैं बता दूं नेशनल पार्क इसमें नहीं आएंगे। नेशनल पार्क हम पढ़ेंगे टूरिस्ट डेस्टिनेशन में, ठीक है, वो भी हमारा टॉपिक है, उसमें हम नेशनल पार्क को कवर अप करेंगे। तो क्या है important fauna of J&K? पहला आपका आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट हंगुल, ठीक है, इंपॉर्टेंट fauna of J&K में पहला कौन सा आता है? हंगुल। हंगुल को आप जैसे जानते हैं ये हमारा स्टेट एनिमल भी है, जिसे हम किस नाम से जानते हैं? कश्मीरी स्टैग। तो बड़े से स्टूडेंट्स को डाउट भी होगा तो मैं बता दूं हंगुल और कश्मीरी स्टैग एक ही होता है, ठीक है, या इसे हम दूसरे नाम से और क्या नाम है इसका, कश्मीरी रेड डियर के नाम से भी जाना जाता है। तो आपने याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है द स्टेट एनिमल या यूटी एनिमल ऑफ J&K का कौन है, तो हंगुल या Kashmiri stag is the right answer. तो इसका साइंटिफिक नेम क्या है आपसे पूछा जा सकता है, हंगुल का साइंटिफिक नेम क्या है, तो ये आपका इसका साइंटिफिक नेम है, इसे आप याद कर लीजिए, सर्वस एलेफस हंगलू, ठीक है, इसे आप नोट डाउन कर लो, ये आपसे पूछा जा सकता है इसका साइंटिफिक नेम क्या है। फिर बात आती है ये कौन, कौन से नेशनल पार्क में पाया जाता है, जो आपकी डाचीगम नेशनल पार्क है, जो आपकी श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में है, उधर है, तो उधर आपको हंगुल की स्पीशीज मिलेंगे। आगे है, आपसे पूछा जा सकता है, अभी जैसे मैंने ऊपर डिस्कस किया आईयूसीएन के बारे में, तो हंगुल का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, ठीक है, उसका आईयूसीएन स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, इसे भी आप नोट डाउन कर लो। अब आपसे अगला जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है हंगुल, हंगुल के रिलेटेड। अब आपको पता है अगर J&K के रिलेटेड बात की जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका हंगुल स्पीशीज आएगा। तो प्रोजेक्ट हंगुल उन्होंने स्टार्ट किया था 1970 में। अब इसका मेन पर्पस क्या था? To safeguard the hangul species. इसकी जो स्पीशीज है इसकी बड़ी कम, आप कह सकते हो नंबर बड़े कम रह गए हैं। और साथ में मैं बता दूं ये जो आपका हंगुल है it is the only surviving red deer family. ठीक है, जो आपका रेड डियर फैमिली के क्रिएचर्स हैं उसमें से सिर्फ और सिर्फ हंगुल अकेला रह गया है। उस कारण ये इन्होंने हंगुल प्रोजेक्ट भी स्टार्ट किया, दैट इज इन 1970। अब ये आप देख सकते हो, जिन्होंने हंगुल को नहीं देखा उसकी इमेज मैंने तो देख, दिखा दिया आपको। क्या होता है, इसे विजुअलाइजेशन से आपको अच्छी तरह याद रहता है। आगे हम बात करते हैं अब अपना next creature, that is musk deer. Next creature कौन सा है? Musk deer. मस्क डियर का साइंटिफिक नेम क्या है? मॉस्चस क्रिसगेस्टर, मॉस्चस क्रिसगेस्टर। और इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? एंडेंजर्ड। हमारे हंगुल का क्या था? क्रिटिकली एंडेंजर्ड, लेकिन मस्क डियर का है एंडेंजर्ड। अब ये कौन सी नेशनल पार्क में फेमस है, कौन से नेशनल पार्क में पाया जाता है? It is found in Kishtwar national park in Jammu, और दूसरा Limber wildlife sanctuary in Kashmir division. अब लिम्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? ठीक है, आपको यह भी पता होना चाहिए जो लिम्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसका दूसरा नाम क्या है? लिम्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दूसरा नाम है काजी नाग। और आपने इसका आंसर बताना है कमेंट सेक्शन में, ये जो काजी नाग है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? नेक्स्ट है they are generally hunted for their most important question जो इससे बनता है मस्क डियर का कि मेन पर्पस क्या रहता है इसकी हंटिंग का। तो इसका मेन मकसद रहता है हंटिंग का ऑफ देयर सेंटेड ग्लैंड्स। इनके पास एक सेंटेड ग्लैंड्स होते हैं जो यूज किए जाते हैं इन परफ्यूम, और वो परफ्यूम की कॉस्ट बड़ी ज्यादा हद तक बढ़ा देता है। तो मेन चीज इसका यही रहता है मस्क डियर का। तो मस्क डियर आप देख सकते हो नीचे। नेक्स्ट पढ़ते हैं मरखोर। मरखोर के बारे में आपको जो मेन चीज आपको पता होना चाहिए, it is the national animal of Pakistan. ये जो मरखोर है ये आपका पाकिस्तान का नेशनल एनिमल है। हमारे neighbouring country that is Pakistan, उसका नेशनल एनिमल है। और साथ में पीर पंजल मैखोर जो है is the largest wild goat in the world.
ठीक है, पीर पंजल मरखोर जो है लार्जेस्ट पूरे वर्ल्ड में, इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में लार्जेस्ट वाइल्ड गोट में से एक है। नेक्स्ट है इसका साइंटिफिक नेम। साइंटिफिक नेम इसका आ जाता है कैप्रा फेल्कोनिया और आईयूसीएन स्टेटस है इसका क्रिटिकली एंडेंजर्ड, जैसे कि हमारा हंगुल का था, और साथ में it is also known as screw horn और स्क्रू हॉर्न गोट। नीचे इसकी इमेज दिखा देता हूं मैं आपको, तो ये आप देख सकते हो स्क्रू की तरह इसके हॉर्न है, उसी कारण इसको स्क्रू हॉर्न गोट भी बोला जाता है। अब ये कहां पे पाया जाता है? Commonly sighted at Lachipora and Hirpora wild life sanctuary, that is in Baramulla district. Next है आपका इबेक्स। आइबेक्स कहां पे पाया जाता है, इसका क्या आईयूसीएन स्टेटस है? तो इसका आईयूसीएन स्टेटस है लीस्ट कंसर्न। क्या है इसका IUCN status? Least concern. Scientific name Capra ibex. अब इसकी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज मुझे अच्छी लगी वो थी इसके बारे में ये क्वालिटीज की। इबेक्स आर वेरी निम्बल, जो इबेक्स हैं बड़े निम्बल होते हैं। निम्बल का मतलब they can jump more than six feet straight up, मतलब सीधे इधर खड़े हैं अगर तो वो सीधे छह फीट की जंप मार सकते हैं विदाउट रनिंग स्टार्ट। अब किसी भी इंसान को अगर बड़ी जंप मारनी है वो क्या करता है, रन करके आता है फिर जंप मारता है, लेकिन ये खड़े खड़े ही छह फीट की जंप लगा सकते हैं। अगला है a dark brown goat with dull white saddle patch. अब आपसे इसके रिलेटेड जो अगला MCQ आ सकता है वो आपको आ सकता है which of the following is a dark brown goat with dull white saddle patch, जिसके ऊपर डल व्हाइट सैडल पैच होता है तो वो होता है आपका इबेक्स। ठीक है, आप नीचे इमेज देख सकते हो जैसे। अब कहां पे पाया जाता है? That is at Kanji wild life sanctuary and Kishtwar national park. अब इसके ब्रीडिंग पीरियड को, जब ये ब्रीड करता है तो उस पीरियड को क्या कहा जाता है? That is रट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका स्नो लेपर्ड। स्नो लेपर्ड को बहुत से आपने देखा भी होगा, लेपर्ड ही है थोड़ा सा, लेकिन वो स्नो, स्लो वाली एरिया में पाया जाता है। आप जैसे इसकी टेल देख सकते हो, टेल मैं बता दूं इसकी टेल बड़ी मोटी होती है क्योंकि सारा का सारा फैट इसका उधर ही स्टोर होता है। ठीक है, अब पढ़ लेते हैं क्या लिखा है स्नो लेपर्ड के बारे में। स्नो लेपर्ड आपका आ जाता है, आईयूसीएन स्टेटस उसका है वल्नरेबल, और साइंटिफिक नेम, नेम पैंथेरा उनेशिया या उनेशिया उनेशिया, ये दोनों इसके साइंटिफिक नेम है। ठीक है, आप इसे नोट डाउन कर लो। और स्नो लेपर्ड को और किस नाम से जाना जाता है? आउंस।
कौन से नाम से जा, जाना जाता है? आउंस। अब आपको पता होना चाहिए, अभी जैसे मैंने नीचे बताया the tail is very thick due to fat storage. इसकी जो टेल होती है बड़ी थिक होती है, बड़ी मोटी होती है, क्योंकि जितनी भी फैट की स्टोरेज होती है वो उसकी टेल में ही होती है। It act as a blanket to protect it face. अब आपको पता है स्नो लेपर्ड स्नोई एरियाज में ही पाए जाते हैं, तो ये जो इसकी थिक टेल है ये उसे मदद करती है सर्दी से बचाने में। जब वो सोया होता है तो उसे प्रोटेक्ट करती है फ्रॉम कोल्ड, और ये इसका ब्लैंकेट एज ए ब्लैंकेट ये एक्ट करती है। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट में, that is black necked crane, जिसे हमारा स्टेट बर्ड के नाम से जाना जाता है। अब मैं आपको बता दूं, बड़े स्टूडेंट को इसमें डाउट रहता है, अगर आपसे पूछा जाए state bird of J&K, क्या पूछा जाए? State bird of J&K, तो उसका आंसर रहता है ब्लैक नेक्ड क्रेन। उसका आंसर क्या रहेगा? Black necked crane. अगर आपसे पूछा जाए UT bird of J&K, J&K की यूटी बर्ड, तो उस टाइम पे आपका आंसर रहता है कश्मीरी फ्लाई कैचर। अब आपको इस क्वेश्चन को ध्यान से आंसर देना होता है। अगर उधर वर्ड ही स्टेट लिखा है, बड़े स्टूडेंट कहते हैं नहीं अब चेंज हो गया, अब ये चेंज हो गया, तो आपने इस चीज को ध्यान देना होता है। उधर लिखा है स्टेट, तो स्टेट की बात हो रही है। जब हम स्टेट थे, जब हम स्टेट थे तो तब हमारी थी ब्लैक नेक नेक नेक्ड क्रेन, ठीक है। अब हम जब यूटी लिखा होगा, जब उन्होंने यूटी को स्पेसिफाई किया होगा, तब हमने उधर कश्मीरी फ्लाई कैचर लिखना है। अब ब्लैक नेक्ड क्रेन को हटाया क्यों गया, आपको इसका भी मेन पर्पस पता होना चाहिए। तो ब्लैक नेक्ड क्रेन को इसलिए हटाया गया because it is found in Ladakh. अब आप सभी को पता है लद्दाख अलग यूटी है और J&K अलग यूटी है, तो अब ये लद्दाख में पाया जाता है, तो इसलिए हम इसे J&K का एज ए एज ए आप इसे स्टेट बर्ड नहीं रख सकते थे उस कारण। तो इसका साइंटिफिक नेम है ग्रुस एंटीगोन, और आईयूसीएन स्टेटस इसका भी वनरेबल ही रहेगा। और फाउंड इन कहां पे पाया जाता है, अभी जैसे मैंने बताया लद्दाख रीजन में पाया जाता है, आप उसे कह सकते हो it is found in Tibetan plateau and remote parts of India. अब ये ज्यादातर कहां पे पाया जाएगा, जो लद्दाख में तसो मरोरी लेक है उधर आपको ये पाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है it is also known as Tibetan crane. Tibetan crane के नाम से भी इसे जाना जाता है। जैसे कि आप इसकी इमेज देख रहे हो, ये है आपका ब्लैक नेक्ड क्रेन। अब आगे हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट हिमालयन तार। हिमालयन तार आप नीचे जैसे इमेज देख सकते हो, इसके ऊपर बड़ी एक तरह से आप कह सकते हो बॉडी की कवरिंग होती है। तो ऊपर हम हम पढ़ लेते हैं क्या है इसका। इसका साइंटिफिक नेम है हिमिट्रेगस जेम लेहिकस, ठीक है, गस कस, इस हिसाब से आप याद कर सकते हो। हिमालयन तार का नाम था हिमिट्रिगस जेमलेहिकस, ठीक है। अगर मुझसे कोई प्रॉब्लम हो रही है तो सॉरी फॉर दैट। तो इसका नेचुरल एनिमी कौन है जो इसके रिलेटेड आपको एमसीक्यू आ सकता है? जो स्नो लेपर्ड है जो अभी हमने ऊपर पढ़ा, और ये जो हिमालयन तार है, ये दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं। इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है? It is near threatened, it is near threatened. और अभी जैसे आपने नीचे इसकी इमेज देखी भी, it has dense reddish brown woolly coat with thick undercoat. तो आप देख भी सकते हो, ठीक है, कितनी मोटी परत रहती है। ओकेजनली फाउंड इन, ओकेजनली लिख रहा हूं, कभी कभार, in Kishtwar national park of Jammu, कभी कभार उधर ये पाया जाता है। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट फोना क्रिएचर्स जो हमने इस वीडियो में कवर अप की है। होप कि आपको सारे डाउट क्लियर थे। अब हम आगे बात करेंगे जो आपके की रहेंगी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वगैरह, नेशनल पार्क्स, वो हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन में। तो इधर ही आपका जो flora and fauna टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। होप कि आपके सारे डाउट क्लियर होंगे, कोई डाउट नहीं होगा। इसकी पीडीएफ मैं आपको हमारे TELEGRAM चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, या आप TELEGRAM पे सर्च कर सकते हैं I.G CLASSES, उधर से आप ये ले सकते हैं। तो आज हमारा J&K geography टॉपिक कंप्लीट होता है। तो आज के लिए गाइस इतना ही। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। तो आज के लिए गाइस इतना ही। तो thank you, have a good day and enjoy your day guys.